हाय एवरीवन, इस वीडियो में जेएसएससी में विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्न देखेंगे। तो आज जेएसएससी प्रीवियस ईयर सवाल के अंतर्गत आज देखेंगे राजस्व कर्मचारी 2017 में पूछे गए प्रश्न। तो इससे आपको यह पता चलेगा कि जेएसएससी में किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं और यह वीडियो आपके जेएसएससी के सभी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। तो चलिए शुरू करते हैं राजस्व कर्मचारी previous year question. तो पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन जनजातीय भाषा द्रविड़ भाषा परिवार से है? तो द्रविड़ भाषा परिवार से कौन सा जनजातीय भाषा है? यहाँ चार भाषा है, संथाली, मालतो, अंगिका, मुंडारी। तो संथाली जो है संथाल भाषा से है, संथालों की भाषा है संथाली, और यह जो है द्रविड़ से नहीं है, यह है ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से है संथाली। मालतो जो है, मालतो एक कौन, कौन सी जनजाति की भाषा है? माल पहाड़िया और सोल सौरिया पहाड़िया। तो माल पहाड़िया और सौरिया पहाड़िया की भाषा है मालतो, और यह है जो द्रविड़ परिवार से संबंध रखता है मालतो, और द्रविड़ परिवार से अन्य एक भाषा संबंध रखता है जिसका नाम क्या है? कुडुक। वो किस, कुडुक किसकी भाषा है? उरांव की भाषा है कुडुक, ये भी माइंड में रखिए। मालतो और कुडुक जो है द्रविड़ परिवार की भाषा है। अंगिका जो है, मुंडारी कौन सी भाषा है? मुंडारी जो है वो ये भी ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से संबंधित है। और आपका अंगिका जो आ जाएगा इंडो आर्यन भाषा परिवार से संबंध में आ जाएगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लुरी सायरो झारखंड की जनजातियों द्वारा किया जाने वाला एक प्रकार का क्या है? तो लूरी सायरो झारखंड की जनजातियों के द्वारा किया जाने वाला एक प्रकार का क्या है? चित्रकला है, लोक नृत्य संगीत है, लोक नृत्य है, शिल्पकला है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लुरिया सरो जो है झारखंड का एक लोक नृत्य है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। और शिल्पकला में बात की जाए, धोकरा या धोकरा जो है एक शिल्पकला है जिसमें लोहे को गलाकर मूर्ति बनाया जाता है। आधुनिक सतबरवा के निकट पलामू के निचले किले को निम्नलिखित शासकों में से किसने बनवाया था? तो आधुनिक सतबरवा के निकट पलामू के निचले किले को निम्नलिखित शासकों में किसने बनाया था? प्रताप राय, रुद्र राय, मेदिनी राय, फनी मुकुट राय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पलामू के निचले किले को मेदिनी राय के द्वारा बनाया गया था। किसके? मेदिनी राय। और, और नागवंश के संस्थापक कौन है?
फनी मुकुट राय, इसको नागवंश का आदि पुरुष भी बोला जाता है। और मेदिनी राय को नागवंश का जो स्वर्ण शासन का स्वर्ण काल भी बोला जाता है, ये भी माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी जनजाति राजमहल और संथाल परगना पहाड़ियों में निवास करती है? तो राजमहल और संथाल परगना पहाड़ी में कौन सी जनजाति निवास करती है? बिरहोर, सोरिया पहाड़िया जनजाति, बैगा जनजाति, माल पहाड़िया जनजाति। तो राजमहल और संथाल परगना पहाड़ी में निवास करने वाली मुख्य जनजाति है सोरिया पहाड़िया जनजाति, जिसकी भाषा क्या है? मालतो, जो द्रविड़ भाषा संबंध परिवार से संबंध रखती है, ये भी माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, झारखंड और संबंधित जनपदों में जलप्रपातों का कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ जलप्रपात दिया है और एक स्थान दिया है, तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? हुंडरू जलप्रपात कहाँ पे है? हुंडरू जलप्रपात जो है रांची जिले में है, बिल्कुल राइट है। हिरनी जलप्रपात कहाँ है? पश्चिमी सिंहभूम, ये भी सही है। निचली घघरी जलप्रपात लातेहार में है। और रजरप्पा जलप्रपात कहाँ पे है? पलामू में नहीं है, कहाँ पे है? रजरप्पा जलप्रपात जो हो जाएगा आपका रामगढ़ में है। तो रामगढ़ में रजरप्पा जलप्रपात है, पलामू में नहीं। यहाँ बोला है सही सुमेलित नहीं है, गलत कथन की पहचान करना था, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, झारखंड में प्रसिद्ध कीनन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो झारखंड में प्रसिद्ध कीनन स्टेडियम कहाँ है? कीनन स्टेडियम जो आपका हो जाएगा जमशेदपुर में स्थित हो जाएगा। जमशेदपुर में कीनन स्टेडियम है, इसका पुराना नाम क्या था? कीनन स्टेडियम का पुराना नाम कीनन गार्डन्स, इसका पुराना नाम था, ये भी माइंड में रखिएगा। और बोकारो में झारखंड राज्य का तीसरा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा, तीसरा क्रिकेट स्टेडियम झारखंड के बोकारो में बनेगा, ये भी माइंड में रखिएगा। और आपसे पूछा जाएगा रेलवे स्टेडियम कहाँ पे है? डिगवाडीह धनबाद में, ये भी माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी को शोक नदी भी कहा जाता है? तो शोक नदी कौन से नदी को कहा जाता है? तो दामोदर नदी को। वो किसे, कहाँ का शोक कहा जाता है? तो बंगाल का शोक इसे बोला जाता है दामोदर को, और इसे एक अन्य नाम से जाना जाता है देव नदी। देव नदी किसको बोला जाता है? दामोदर नदी को। और झारखंड की सबसे लंबी नदी कौन है? झारखंड की सबसे लंबी है दामोदर नदी ही, ये भी माइंड में रखिएगा। और तो दामोदर नदी के बारे में बात कर लेते हैं, यह निकलती कहाँ से है? तो दामोदर नदी जो है तो लातेहार के टोरी क्षेत्र से निकलती है, ये भी माइंड में रखिएगा, लातेहार के टोरी क्षेत्र से दामोदर नदी निकलती है। नेक्स्ट है, संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल विद्रोह कब हुआ था, यह सवाल कई एग्जाम में पूछा जा चुका है और आपके राजस्व कर्मचारी के एग्जाम में भी पूछा गया है, उसके बाद जेएसएससी के कई और एग्जाम में पूछा गया है। तो अठारह सौ चौहत्तर में कौन सा विद्रोह हुआ था? तो अठारह सौ चौहत्तर में आपका जो हुआ था खरवार विद्रोह हुआ था, किसके नेतृत्व में हुआ था? भागीरथ मांझी के नेतृत्व में खरवार विद्रोह हुआ था अठारह सौ चौहत्तर में। और अठारह सौ पंचानवे में कौन सा विद्रोह हुआ था? अठारह अठारह सौ पंचानवे में मुंडा विद्रोह हुआ था, ये भी माइंड में रखिएगा, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में। तो पूछा संथाल विद्रोह जो है कब हुआ है? अठारह सौ पचपन में। अठारह सौ पचपन इस अठारह सौ कहीं पे आपको अठारह सौ पचपन, अठारह सौ छप्पन भी मिलेगा, ये भी माइंड में रखिएगा। अठारह सौ पचपन छप्पन में संथाल विद्रोह हुआ है, किसके नेतृत्व में? सिद्धो कानू के नेतृत्व में मुख्य रूप से। और इसके कौन किसने किसने सहयोग किया था? सिद्धो कानू, चांद भैरव, जो चारों भाई थे, उनके दो अन्य बहनें थी, फूलो और झानो, ये भी माइंड में रखिएगा। और संथाल और आपको एक तीस जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? हुल दिवस। तो हुल दिवस कब मनाया जाता है? तीस जून को, ये भी माइंड में लोड रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य झारखंड के दक्षिण में स्थित है? तो झारखंड के दक्षिण में कौन सा राज्य है? मान लेते हैं ये आपका झारखंड हो गया, तो झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य है? तो उत्तर में तो आपका बिहार हो गया। और पूर्व में कौन है? पूर्व में जो है पश्चिम बंगाल आपका पूर्व में हो गया। और दक्षिण में जो हो जाएगा, दक्षिण में आपका ओडिशा राज्य दक्षिण में है, लेकिन पश्चिम में दो राज्य है, कौन कौन है? एक है उत्तर प्रदेश और एक है कौन है? छत्तीसगढ़। तो यानी कि झारखंड अपने पांच सीमावर्ती राज्यों के साथ सीमा साझा करती है। तो झारखंड कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करती है? पांच। तो किसके किसके साथ साझा करती है अभी माइंड में रखिएगा। तो पूछा था दक्षिण में में कौन सा राज्य है, तो हो जाएगा ओडिशा। और यूपी के साथ लगा एकमात्र जिला कौन सा है? गढ़वा जो है यूपी के साथ सीमा साझा करती है। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य के गठन के बाद पहली बार यहाँ राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो झारखंड में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा है? तीन बार जो है झारखंड में राष्ट्रपति शासन लगा है। और राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के तहत लगता है? तीन सौ छप्पन के तहत लगता है। और झारखंड में कितनी बार लगा है? तीन बार। तो पहली बार बोला है उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ को। तो पहली बार उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ को झारखंड में राष्ट्रपति शासन लगा है और अब तक तीन बार लग चुका है, ये भी माइंड में रखिएगा। पारसनाथ पहाड़ी किसके लिए तीर्थ स्थल है? तो पारसनाथ पहाड़ी जो है किसके लिए तीर्थ स्थल है? तो पारसनाथ पहाड़ी जो है आपका जैन धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल है। तो किसका किसका तीर्थ स्थल है? जैन धर्म का। इसे इसे पारसनाथ पहाड़ी को जैन धर्म का मक्का भी बोला जाता है। तो जैन धर्म का मक्का पारसनाथ पहाड़ी को ही बोला जाता है। और पारसनाथ पहाड़ी जो है झारखंड का सबसे ऊंची चोटी है। झारखंड की क्या है? सबसे ऊंची चोटी है, ये भी मैं।
झारखंड की सबसे ऊंची चोटी तो पार्श्वनाथ है। आपको बताना है सेकेंड हाईएस्ट चोटी कौन है? सेकेंड हाईएस्ट चोटी, इसका आंसर कमेंट करके बताना है। झारखंड की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन है, कमेंट करके बताइएगा। और इसकी ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई की बात करें तो तेरह सौ पैंसठ मीटर है। और फीट कितनी है? चौवालीस सौ अस्सी फीट जो है एसएससी ने सही, जेएसएससी ने सही माना था चौवालीस अस्सी, कहीं कहीं आपको मिलेगा चौवालीस उनासी भी आपको ऑप्शन में दिया रह सकता है, लेकिन दोनों ने एग्जैक्ट नहीं दिया रहेगा, एक दिया रहेगा लगभग वाला। और सबसे महत्वपूर्ण सवाल बनेगा पार्श्वनाथ पहाड़ी है कहाँ पे? तो पार्श्वनाथ पहाड़ी जो है झारखंड के गिरिडीह जिले में स्थित है। और इसे क्या एक अन्य नाम से जाना जाता है? सम्मेद शिखर के नाम से भी जाना जाता है, या तो शिखर जी। और जैन धर्म के दसवें तीर्थकार पार्श्वनाथ को निर्वाण की प्राप्ति यही हुई है, यह भी माइंड में सेट रखिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, अरण्य अधिकार उपन्यास जो मुंडा विद्रोह पर आधारित है, यह निम्न में से किस भाषा में लिखा गया है? अरण्यर अधिकार किस पर आधारित है? बिरसा मुंडा के विद्रोह पर आधारित है। वह किस भाषा में लिखा गया है? अरण्यर अधिकार जो है किस, कब, किसके द्वारा लिखा गया है, यह भी माइंड में रखिएगा। महाश्वेता देवी, तो महाश्वेता देवी के द्वारा यह पुस्तक लिखा गया है अरण्यर अधिकार, लेकिन बुक जो है बांग्ला भाषा में लिखा गया। किसमें? बांग्ला भाषा में। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय खनन संस्थान झारखंड में कहाँ स्थित है? तो भारतीय खनन संस्थान झारखंड में कहाँ स्थित है, इसका आंसर हम नहीं बताने वाले हैं क्योंकि आपको सैकड़ों बार इसका आंसर बता चुके हैं। तो भारतीय खनन संस्थान झारखंड के किस शहर में स्थित है, कमेंट करके बताइएगा। संथाली भाषा और साहित्य की अधिकृत लिपि क्या है? संथाली भाषा और साहित्य की अधिकृत लिपि जो है हो जाएगा ओल चिकी। तो ओल चिकी लिपि है संथाली भाषा की अधिकृत लिपि। और इसके आविष्कारक कौन है? ओल चिकी लिपि को बनाया किसने? आपसे पूछा जाएगा तो आंसर वो पूछा जाएगा, पूछा गया है तो रघुनाथ मुर्मू इसका राइट आंसर है। कब? उन्नीस सौ इकतालीस बयालीस आंसर है इसका, ये भी माइंड रखिए साल पूछे तो। और देवनागरी लिपि जो है हिंदी भाषा की आधिकारिक लिपि जो है देवनागरी। पलामू जिला में किस तिलहन का अधिकतम मात्रा में उत्पादन होता है? तो पलामू जिला में अधिकतम मात्रा में कौन से तिलहन का होता है? तो हो जाएगा सरसों। और यहाँ से उस फसल से माइंड में कुछ सवाल रखिएगा, झारखंड में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन कहाँ होता है? पलामू में। आपसे पूछा जाएगा मूंगफली कहाँ होता है? पलामू में। चना कहाँ होता है? पलामू में। और दलहन और तिलहन का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? पलामू में। यह भी माइंड में सेट रखिएगा।
संथाल परगना क्षेत्र में संवाद की प्राथमिक भाषा कौन सी है? तो संथाल परगना क्षेत्र में संवाद की प्राथमिक भाषा कौन सी है? अंगिका हो जाएगा, अंगिका ऑप्शन बी। और संथाल परगना का मुख्यालय कहाँ पे है? इसका मुख्यालय जो है दुमका में है, ये भी माइंड में सेट रखिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं अब, झारखंड में निम्न में से कौन ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली झारखंड वाली महिला हॉकी खिलाड़ी बनी? तो ओलंपिक में प्रतिनिधित्व करने वाली महिला हॉकी खिलाड़ी कौन बनी थी? निक्की प्रधान उस समय बनी थी, निक्की प्रधान। पहला है निक्की प्रधान। आपको बताना है दूसरा हॉकी खिलाड़ी कौन बनी है, दूसरा हॉकी खिलाड़ी कौन बनी है, कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि करंट अफेयर में आपको बता चुके हैं। तो पहला तो निक्की प्रधान है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जगह पर गंगा नारायण के नेतृत्व में भूमिज विद्रोह हुआ था? तो भूमिज विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? गंगा नारायण के। जगह पूछा जाए तो आपसे ढालभूम इसका आंसर है, Dhalbhum option B right answer है। अब नेक्स्ट देखते हैं, समाज सेवा के क्षेत्र में योगदान के लिए निम्न में से किसे पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? यहाँ ऑप्शन दिया है, समाज सेवा के क्षेत्र में अशोक भगत को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, ऑप्शन बी राइट आंसर था। शैलेश कुमार बंदोपाध्याय को भी पद्मश्री मिला है, लेकिन इसको चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है, लेकिन समाज सेवा में अशोक भगत था। झारखंड में निम्न में से किस कंपनी में बछेंद्री पाल काम करती है? तो बछेंद्री पाल कौन है? एक पर्वतारोही है। वे झारखंड के किस कंपनी में कार्य करते हैं? Bokaro steel plant, Tata iron and steel company limited, Chandrapura thermal power station, Tata engineering and locomotive limited. तो Tata iron and steel company limited में बछेंद्री पाल काम करती है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आप देखते हैं, झारखंड में जादूगोड़ा की खदानें निम्न में से किससे संबंधित है? जादूगोड़ा की खदान जो है यूरेनियम किससे संबंधित है? किससे? यूरेनियम से, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे झारखंड रेवेन्यू, झारखंड रेवेन्यू क्लर्क में पूछे गए।